तो आज बनाने जा रहे हैं साबूदाने के और आलू के papad और कुरकुरे। तो papad और कुरकुरे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैंने एक कटोरी sabudana ले लिया है। साबूदाने को कम से कम पाँच छः घंटे के पहले भिगो के छोड़ दीजिए। इस तरीके से sabudana अच्छे से फूल की तैयारी हो जाएगा। मैंने इसी कटोरी से sabudana लिया है। कोई भी आप कप या कटोरी से लो, उनसे मेजरमेंट करके ले लीजिए। तो यहाँ देखिए मैंने इसी कटोरी से sabudana लिया, उसी कटोरी से मैंने पानी डाल दिया है। तो पाँच कटोरी मैंने पानी डाला है। पानी को अच्छे से बॉईल आने देते और इसमें डाल दिया था सेंधा नमक। और अब यहाँ sabudana डाल देती हूँ इसके अंदर। sabudana डाल के अच्छे से एक बार चला दीजिए और फिर बीच बीच में आप कोई भी काम करते हो तो बीच बीच में चलाते रहिए, ऐसे ही इसको नहीं छोड़ना है क्योंकि एकदम से छोड़ देते हैं तो sabudana नीचे चिपक जाएगा। तो ये देखिए बहुत ही जल्दी sabudana ऊपर आ गया तिर के। इस तरीके से sabudana ऊपर आ जाता है तिर के, इसका मतलब sabudana पकने लग गया है। यहाँ मैंने तीन आलू ले लिया है। आलू को बॉईल करके लिया है तो इसके छिलके हटा के इस तरीके से आलू को कद्दूकस करके ले लेती हूँ। तो कद्दूकस करके ले लेते हैं तो इसमें कोई भी गुठली वगैरह नहीं रहेगा और छोटे बड़े जैसे पीसेस आलू की नहीं रहेगी। इस तरीके से एकदम बारीक से आलू हो जाएगा। और ये papad बना सकते हो आप या कुरकुरे बना सकते हो। जैसे मार्केट से बच्चों को ला के कुरकुरे खिलाते हो उनसे कई गुना घर पे अच्छा बनता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। और आप आपके हिसाब से जैसे मसाला भी कम या ज़्यादा कर सकते हो। जैसे मैं तो सिंपल से बना रही हूँ, इसमें आप कोई भी जो आपको पसंद है वो मसाला भी डाल सकते हैं। जैसे मैंने तो सेंधा नमक डाला है और काली मिर्ची पाउडर डाला है। ये देखिए इस जगह आप और भी मसाला, अब जैसे ये जैसे सेंधा नमक और काली मिर्ची डाली है तो अपन कोई भी व्रत वगैरह करते हैं उसमें भी खा सकते हैं, इसलिए डाला है। और नहीं आप जैसे कोई भी जैसे मिर्ची डाल सकते हो, चिली फ्लेक्स डाल सकते हो या कोई भी चटपटा जैसे ऊपर से आप चाट मसाला वैसे डाल के खा सकते हैं। तो इस तरीके से आलू डाल के भी चार पाँच मिनट और पका लिए और इस तरीके से होना चाहिए। ये देखिए बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। गैस के फ्लेम को ऑफ कर दिया है। पूरा प्रोसेस में पकाते हुए इसमें पंद्रह बीस मिनट लगी। पंद्रह बीस मिनट क्योंकि अच्छे से पका लेते हैं तो papad भी बनाते हैं तो कोई भी फटने का और वो नहीं रहता है। तो ये देखिए जैसे साइड में ये ठंडा होता है तो साइड में ये देखिए एक पपड़ी जैसे ये जम गई है। तो इसकी पहचान ये है कि अब बिल्कुल भी ये नहीं है कि papad फटेगा टूटेगा, कुछ नहीं होएगा। papad एकदम मार्केट से अच्छा ये papad बन के भी तैयारी होएगा। तो यहाँ आप कुरकुरे बना रहे हो तो कोई भी या तो पॉलीथीन ले लीजिए या इस तरीके से बोतल ले लीजिए।
तो मैंने एक बोतल ली है और इसको गर्म, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं डालना है, ये हल्का सा देखिए मैं हाथ टच कर रही हूँ तो आराम से हाथ टच हो रहा है, तो हल्का सा गर्म रहा तब इसमें बोतल में डाल लेती हूँ। तो बोतल में मैं पहले उस तरीके से डाल के देख रही तो नहीं डल रहा क्योंकि ये गाढ़ा है, तो इस तरीके से आराम से ये डल रहा है। तो चलिए इस तरीके से डाल के और फिर बनाने की प्रोसेस तैयारी करते हैं। तो कोई भी आप पॉलीथीन ले लीजिए, पॉलीथीन पे बनाइए, और या आपको ऐसा करना है कि papad बना रहे हो एक जितने बड़े बनाने तो आप कोई भी चूड़ियाँ ले लीजिए, जैसे अपन चूड़ियाँ वगैरह पहनते हैं, पुरानी चूड़ियाँ होती है वो चूड़ियाँ ले लीजिए और चूड़ियाँ से आप papad बना लीजिए। उनसे भी मैंने वीडियो बना के डाल रखा है, वो भी आप जाके देख सकते हैं। और मेरे चैनल पे खूब सारे जैसे papad के भी वीडियो डाल रखा है, वो भी आप देखिए। तो यहाँ एक पॉलीथीन बिछा ली है मैंने धूप में। इस पॉलीथीन के जैसे ऑयल वगैरह लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस पर आराम से उतर जाते हैं, चिपकते नहीं है। और आपको ऐसे लगे कोई भी खुरदरी पॉलीथीन हो तो उसमें हल्का सा आप ऑयल कपड़े के लगा के वो लगा लीजिए। तो बोतल से मैंने बनाई, बोतल से मेरे समझ में नहीं आई, इतने अच्छे नहीं बना। तो मैं आपको दिखाती हूँ, एक पॉलीथीन में मैंने डाल कर रखा तो पॉलीथीन से भी बनाया, तो पॉलीथीन से बहुत ही अच्छे से बन गया। तो आप पॉलीथीन से भी बना सकते हो, पॉलीथीन से बहुत ही आराम से बनता है क्योंकि बोतल को अपन ऊपर से दबाते तो कभी ज़्यादा आ जाता है, कभी कम आ जाता है, इस तरीके से आता है ये देखिए। और ये मैंने पॉलीथीन से, तो पॉलीथीन से एकदम लगातार ये देखिए चलता है और बहुत जल्दी ये कुरकुरे बन के तैयारी हो जाता है। बस लाइने से इसको लगातार चलाना है। और papad बनाना है तो इस तरीके से आप कोई भी चम्मच चमचा आप ले लीजिए, उससे आप papad बना सकते हैं। तो मैंने इसी चमचे से बस थोड़ा थोड़ा डाला और हल्का सा गोल कर दिया। बहुत ज़्यादा पतले भी नहीं करना, बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं रखना है, इस तरीके से बस papad फैला दिया है। तो ये बनाना बहुत ही आसान है, बहुत जल्दी ये बन जाता है। बस चार पाँच मिनटों में बस papad इस तरीके से फैलाना है, फैल जाएगा। और धूप में सुखा रहे हो तो आप दो दिनों में ये सूख की तैयारी हो जाएगा। और पंखे के नीचे सुखा रहे हो तो थोड़ा सा बस टाइम लग जाता है। पर इस तरीके से आप papad ज़रूर बनाइए। और मैंने वीडियो और भी डाल रखा है, वो भी आप उस लिंक डाल देती हूँ, वो भी आप जाके देखिए, वो भी बहुत ही आसान तरीके से है papad बनाने का। तो एक बार ज़रूर बनाइए। और इसका कलर देखिए बहुत ही एकदम वाइट बन के तैयारी हुआ है। तो चलिए मैं थोड़ा सा फ्राई करके भी आपको दिखा देती हूँ। तो अभी तो ये बहुत लंबे लंबे हैं, तो इसको छोटे छोटे मैं टुकड़ों में कट करके इस तरीके से तोड़ के और फिर फ्राई कर लेती हूँ, क्योंकि इतने बड़े तो कढ़ाई में फिर नहीं आएगा। ये देखिए, तो यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑयल गरम करा है क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है मुझे, थोड़ा सा बस फ्राई करके दिखा रही हूँ आपको इसलिए। तो ये देखिए जैसे थोड़े से मैंने डाला तो उनसे डबल ट्रिपल हो के ये तैयारी हो जाता है और बहुत ही अच्छा इसका कलर है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो आपको ज़्यादा थोड़ा सा चटपटा चाहिए तो इस तरीके से फ्राई कर लीजिए और ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला वगैरह डाल के आप खा लीजिए। तो देखिए मैं आपको दिखाया, उससे ही आपको पता चल रहा है कि कितना बड़ा हो जाता है ये फूलने के बाद में।
तो चलिए मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि कितना ये कुरकुरा, ये देखिए बहुत ही अच्छा बना है। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में लगी बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए।